नमस्कार संगीतस किचिन में आपका स्वागत है जैसा आप देख रहे हैं कि बढ़िया ताजी मश्रूम है मेरे पास और मेरे पास है मटर टमाटर तो आज मैं आपको एक बढ़िया मश्रूम चीज ओम्रेट बनाना सिखाऊंगी तो चलिए मिलते हैं नेक्स प्रुसेस में तो आज हम बनाने जा रहे हैं स्टफ्ट ओम्रेट जिसके लिए मैंने लिए हैं ये मश्रूम और सबसे पहले हम इन मश्रूम को सौटे करेंगे थोड़े से तेल के अंदर तो बस मेरा पैन गरम हो चुका है और मैं इसको डालके आप गरम करूंगी और प्यास डालती हूँ इसमें ये पहले हमें आउम्रेटी फिलिंग बनानी पड़े ही जिसमें मैं डालूंगी ये प्यास हरी मिर्च और साफ में मैं डालूंगी ये और इसको में करेंगी प्रॉसेश्ट यह देखे इसके अंदर में डालू लिए कमातर बहुती अच्छा कंबिनेशन रहेगा और मैं डालू लिए स्प्रिंग अनियन आपकी चॉइस है आप करके बनाना चाहते हैं मैं आज मश्रूम बटर और चीज का इसका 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 पूरूंगी और मैं डालूंगी स्पोरा साइस में और लिए यह देखे अब इसके सिर्फ दो चीजें जाएंगी वह है नमक और काली में तो मैं इसके अंदर डालूंगी यह काली में और मैं डालूंगी इसके अंदर नमक फूरा सा नमक हम अपनी एक को खेटने के चाहिंपे भी डालेंगे और बस यह हमारी बढ़िया फिलिंग हो जाएगी क्रंची फिलिंग रहेगी इसमें हम मश्रूम को बहुत गलाएंगे ने इस वेल हैव अ नाइस क्रंची तेस्ट अ यह हमारी बढ़िया फिलिंग हो गई तैयार तो बस अब मैं गैस को करूंगी बन और हम खाली करेंगे और इसी पैन में मैं बनाऊंगे अपना स्टक्ट ओमलेट बस चलते हैं ओमलेट बनाने के प्रोसेस में तो मैं ले रही हूं यहां पर यह तीन अंडे और तीन अंडों का ओमलेट हम बनाएंगे तो देखें दो यह इंड़ेव sites आप कैसा बनाना चाहते है इसके अंदर फी में ढालेंगी थोड़ी सी काली मिर्च और में डालँगी थोड़ासा नमक हुं और थोड़ासा टेक्ष्चर देने के लिये में डाले इसके अंदर यह धनिये की पत्ति और बस अब हम अपने ओम्रेट्स को फेट लेगे तो देखे यह अंडा फिट चुका है और इसको हम इस तरह से पहला देंगे इसके अगर इसको थोड़ा होने देंगे जिता इसका रिक्वेट पॉर्शन हो उसको बाहर की तरफ करेंगे इस तरह से यह देखिए यह दूमनेट में बढ़िया हो जाएगा तयार इसको जरा साइदर से हट आएंगे जब आपको स्टफ्ट ओमलेट बनाना हो तो उसका तरीका है कि आप धीरे धीरे इसको आगे करिए और यह लिक्विट को ऐसे लेते जाएगे विच विच विल गेवा बॉड़ देखिए थोड़ा सा और है इसमें लिक्विट इस तना से इतना बढ़िया यह बनेगा कि बस आप याद करेंगे और इस टाइम पर आप अपने को पेमपर करिए एक यह बटर का पीस डाल की और मैं डालूंगी यह सारी फिलिंग इसके अंदर यह देखिए यह हमारी मश्रूम की फिलिंग और इसके अंदर मैं डाल दूंगी थोड़ी सी और यह धनिया पत्ती और हम डालेंगे माई फेवरेट दे चीज तो यह देखिए हमारा स्टफ्ट चीजी ओमलेट हो गया तयार जिसके अंदर है बढ़िया मश्रूम की फिलिंग और कम मैं इसको करेंगी इसकी प्लेटिंग जम्बू साइज पॉमलेट आपके लिए बिल्कुल पढ़ जाता है तो आज इसको ब्रेक्वस्ट में खाईए और मुझे बताईए आपको यह रेसिपी कैसी लगी तो अब मैं इसको काटूँगी इस तरह से यह देखे और आप खुद देख सकते हैं कितना अच्छा स्टफिंग है इसके अंदर also creamy also cheesy so do enjoy this thanks for watching my video do like and subscribe if you love such videos झाल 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 झाल